नमस्कार साथियों मैं डॉक्टर एंपी सिंग आप से भी का सवाद़ करता हूँ साथियों बहुत सारे लोग होते हैं जो यह कहते हैं कि हमें तो कुछ याद ही नहीं रहता है हम तो नाम भूल जाते हैं, हमें सकल याद रहती हैं, अब हमारी उम्र ढलती जा रही है इस को हम कैसे ठीक करें। साथ हो इस पर अने को लोगों के कहने की आधार पर मैं इस वीडियो को आपके पास जाली कर रहा हूं। साथ हो इसके लिए सबसे पहले हुती है मैमी मेमोरी को बढ़ाने के लिए Concentration की जरुत होती है कि हम अपने आपको Concentrate कैसे करें। इसके लिए पर्मुला है कि आप जमीन पर आसन लगाकर कि बैठ जाएं और सामने एक स्थूल पर एक जल्ती हुई मौमबत्य रख लें उस मुंबती को जलाकर देखेंगे तो उबर का प्रकास सफिर होता है उससे पीछे लाल प्रकास होता है उससे नीचे नीला होता है अपना धान आपने केंद्ध करना है या तो लाल पर करना है या नीले पर करना है और ऐसा पांच से साथ मिनट तक आपने उस पर केंद्ध करत कीजिए जिस दिन आपका 10-15 मेंट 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 हो जाएगा आपकी मेमोरी पावर बढ़ जाएगी आपको याद होना सुरू हो जाएगा आपका कंसंट्रिशन ठीक हो जाएगा साथ दूसरा और पताना चाहता हूं कि आप अपने घर के अंदर एक कागज लें उस पर गूल द देखते रहें देखते रहें एक ऐसी इस्तति आएगी कि उसमें से सूर्य की करने निकलती हुई आपको दिखाई पड़ेंगे ऐसा 5-7 मिट करना है साथ दो ऐसा करने से भी आपका कंसंट्रिशन बढ़ जाता है साथ हो दूसरा है कि आपको भुजर के साथ में हरी मिर्च क सेवन करना है सुबह आपको बदाम पीस करके खाने हैं आपको फास्ट फूर नहीं खाना है मैदे से बनी हुई वस्तूं का स्तियाग कर देना है मीठा बिल्कुल छोड़ देना है जो भी बजार की वस्तूं मिठाई आदी है उन सबसे दूर रहना है तभी जाकर के आपकी जो भूलने की आदत है वो खतम होगी और मैमोरी पावद आपकी बढ़ जाएगी ऍसके लिए और साथ को जो भी आप बढ़ते हैं उसको लिख कर के देखना है बार बार लिखना है सुंदर सुंदर लाल起 में लिखना है जहां पर भी आप बूल जाते हैं उसको द्वहरा से डिविजन में लाना है, ऐसा करने से आपकी मेमूर रिपावत इंक्रीज हो जाएगी, साथ यो बहुत सारे टिप्स हैं, और जो टिप्स हैं, वो मैं अगली वीडियो में आपके लिए जारी करूँगा, मैं इन बातों के साथ में आपने मुझे सुना, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, यदि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है, अभी तक आपने मेरी चैनल को लाइक और सेयर नहीं किया है, तो मैं निवीदर करता हूँ कि जल्दी से लाइक और सेयर कीजिए, और लोगों तक पहुँचाएं, ताकि अन्य लोग भी इस बीमाली से जो गिर सकें, वो भी ठीक हो जाएं, और वो भी आप लोगों का धन्यवाद कर सकें, इन सब बातों के साथ में आपका बहुत बहुत सुप्रिया, बहुत बहुत आफा.